Welcome to MyNutritiousRecipes. शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। एक मिक्सर जार में लेंगे एक बोल तेल, उसमें डालेंगे एक बोल पानी और एक चम्मच नमक। अब हमें उसे ग्राइंड करना है, सिर्फ एक बार हिलाएंगे मिक्सी में तो इसके झाग आ जाएंगे अच्छे से, एकदम वाइट दूध जैसा हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इसे किसी बीटर की हेल्प से या तो फिर ब्लेंडर की हेल्प से भी कर सकते हैं, पर मैंने मिक्सी में किया है, बहुत जल्दी फटाफट हो जाएगा ये। ये देखिए, मैं आपको चम्मच से बता रही हूँ। और एक मिक्सिंग बोल में हम लेंगे साढ़े तीन बोल बेसन। मेजरमेंट आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पर ये बोल यूज़ किया है इसलिए मैं एंड तक यही बोल यूज़ कर रही हूँ। अब डालेंगे एक बोल, एक चम्मच अजवाइन, फिर हम डालेंगे हींग और चुटकी भर हल्दी। इसे मिक्स करके हम एक बोल पानी अपना जो हमने झाग रेडी किया है पानी और तेल का वो डालेंगे। पहले एक बोल डाल देंगे, उसके बाद में हम फिर से उसे थोड़ा-थोड़ा बेसन को मिक्स करके डालते रहेंगे। अभी हमें और डालना है इसमें आधा। अब हमारा टोटल आधा बोल ही बच जाएगा। इसे हम रख देते हैं। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा टाइट लगता है अभी हमें ये। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो रहा है, जैसा कलर अभी आ रहा है। हम थोड़ा बाद में इसमें फिर से अपना जब पानी मिक्स करेंगे तब ये हल्का हो जाएगा, काफ़ी लाइट कलर का बेसन दिखेगा आपको। इसे हिलाने में थोड़ा हमें बोल को पकड़ के रखना पड़ता है, वरना ये हिल जाता है। ये देखिए ऐसा इकट्ठा कंसिस्टेंसी वाला बैटर रेडी करना है हमें। जब हमारा डो ऐसा हो जाएगा तब हमें थोड़ा सा पानी ये वाला डालना है, झाग वाला, और इसे अच्छे से हिलाना है। अभी आप देखेंगे ये सब अंदर मिक्स हो जाएगा इसके, तो इसका कलर काफ़ी लाइट हो जाएगा हमारे बेसन का। फिर हमें एक बार और डालना है और इसी तरह से इसे हिलाना है। हमारा डो काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाएगा इसे हिलाते हिलाते। अगर हम इस तरह से अपनी सेव बनाते हैं तो बहुत सॉफ्ट बनती है। ये बचा हुआ है जो मैं ये इसमें डाल रही हूँ।
अब हम इसे भी हिला देंगे। ऐसे वाइट वाइट झाग भी आते हैं, इससे काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है और बेसन के अंदर पता भी नहीं चलता है मिक्स होने के बाद में। ये देखिए, इस कंसिस्टेंसी का बेसन चाहिए कि हम आसानी से भर सकते हैं अपने मशीन में। मशीन को मैंने ग्रीस करके रखा है, थोड़ा सा ऑयल लेके लगाना है जाली में। आप चाहें तो कोई और जाली वाला शेप भी ले सकते हैं। अब हम अपनी से डो भर देंगे इसमें। ऑयल भी मैंने गरम करने को रख दिया था पहले। अब हम अपनी सेव को फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा एक साथ ओवरलोड नहीं करना है हमें, थोड़ा थोड़ा ही डालना है। फटाफट तल जाती है ये सेव और बनती काफ़ी सॉफ्ट है। जब यहाँ से झाग चले जाते हैं तब हमें इसको पलट देना है। ये देखिए, एक साइड से अच्छे से हो गई है। अब हम इसे पलट देंगे। ये दूसरे साइड से भी हो जाएगी तब हमें इसे निकाल देना है। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप ऑयल चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा बेसन उसमें डाल के देखना है आपको। जब वो अगर आसानी से ऊपर आ जाएगा वो बेसन, तब आपको समझना है कि हमारा ऑयल रेडी है सेव फ्राई करने के लिए। इसी तरह से हम अपना दूसरा बैच रेडी करेंगे। इससे करीब पाँच या छः बार बनेगी ऐसी सेव। काफ़ी आसानी से निकल जाती है। इतने झाग आ रहे हैं ऑयल में, तब तक हमें इसे पलटना नहीं है। ये सब सेट हो जाएगा तभी हमें इसे पलटना है अपनी सेव को। मैंने आपको यहाँ पे दो बार बना के बताई है, ऐसे हमें पाँच या छः बार बनेगी। रेडी है हमारी सेव, काफ़ी सॉफ्ट बनी है। ये देखिए, और बहुत ज़्यादा भी बन जाती है थोड़े से बेसन में। टेस्टी भी बहुत है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक्स।